10-day MBA program जो था डाक्टर विबेत बिंद्र का उसको एक नोटिस दिया गया है कॉर्मेंट की तरफ से नोटिस आल इंडिया टेकनिकल एजुकेशन की तरफ से आया है कि जो ये 10-day MBA program है ये यूद्स के माइन को डाइवर्ड कर रहा है और ये कोई भी 10-day MBA program जो डिग्री है इसको कोई इंस्टिट्यूट या कोई भी यूश्टी तभी दे सकते हैं जब यूजी सी रिकर्गनालिट हो यूजी सी अप्रूब्ड हो तो आज की इस वीडियो में मैं आपको 10-day MBA program की जो रियल्टी है और जो इसमें जो प्रॉब्लम्स है वो बताने वाला हूं चली वीडियो को सुरू रहते हैं ये है अफिशल वेफसाइट आलेंडिया कॉंशन फार टेक्निकल एजुटिशन और इन्हों ने एक नोटिस जारी करा है इस नोटिस को आपको दिखाता हूं नीचे इस कुराल करेंगे थोड़ा सा और यहाँ पर दे रखाए अडवाजरी अगेस्ट फेग एंडिया प्रोग्राम टार्गेटिटिंग यूउद्स इस पर क्लिक करेंगे अब इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यह नोटिस ओपन ह हो जाता है नोटिस में यह दे रखा है यह ओफिशियल नोटिस है आल इंडिया टेक्निकल एजुकेशन का ठीक है तो पॉब्लिक नोटिस है और यह 18 दिसंबर को रिलीज करा गए एडवाइजरी अगेंस्ट फेक प्रोग्राम टार्गेटिंग यूथ ठीक है बतलब यह यह यूथ को टार्गेट कर रहा है जैसे मैंने सुचा कि मैं खुद सुचने लगा था कि जो है मुझे लगता है 10-day MBA का लेना चाहिए और ऐसे जो यूथ कैट की जीमेट और डिफरेंट जो कंप्टिट्व एक्जाम् जो इंडिया के highly recognized MBA colleges हैं वहाँ पर admission पाने के लिए जो है completion की तैयरी करते हैं और जो CUTPJ है वहाँ भी कई universities MBA में admission देती है CUTPJ के धुरूद तो यह एक तरह से कह सकते हैं कि यूथ को टार्गेट कर रहा है और यूथ को जो है गल्द डायरेक्शन में अलग डायरेक्शन में ले जाने के लिए यह जो फेक MBA प्रोग्राम इसको कह सकते हैं तो यह रही government की जो मतलब यह institute की जो है advisory और इसमें रेट करेंगे at highest come to notice of all India concept of technical education that some motivational speaker influencers are offering a 10-day MBA crash course this is to inform to all stakeholders that such crash course is an attempt to misguide the young minds of the country ठीक है तो young minds suppose like me and other students उनके जो है minds को जो है क्या करने के लिए misguide करने के लिए कि भाई तुम 10 दिन में भी MBA कर सकते हो और तुमको institute जाने की कोई जरूरत नहीं है हमारे पास आजाओ हमारा course जोई कर लो like that और यह जो है वीडियो में आ जाओ 10 दिन में MBA सीख जाओगे और मत यह से जादा सीख जाओगे जितना वहाँ institute पे नहीं सीखाएंगे आपको तो यह चीज है इसके अंदर इसके बाद है आइस पर्दा कॉंट्रेबल सुप्रीम कोर्ड जिस्मेंट नह इस्टिट्यूट उनिएस्टी कान रन टेक्निकल कोर्स डिक्लूडिग एम्बीय मनेज तो यह दो साल की यार जो है पीजी डिग्री होती है और इसमें हम जो है मतलब जो इंडिविच्वाल है पार्टिक्लर जो करेगा एम्बीय है उनिएस्टी से वह एक तरह से डेवलप कर लेगा आपने आपको उसका नेजर डेवलप हो जाएगा कि वह जो डिफरेंट थोड़ा सा ओवर करता है यह सारी शीचे वहाँ कपी सिखाया जाता है ठीक है तो यह सारी चीच वह क्लेम कर रहे थेंड प्रोग्राम में एक एस लेडिंग तो डिग्री कंप्लिटे इन 10 तो उन्होंने क्लेम कर रहा था डाक्टर विवेक पिंद्रा ने कि आप वहाँ से तो यह चीज पॉसिबल नहीं है ठीक है यह एक कहे सकते हैं डिस्गाइट कर रहा है मिस्गाइट कर रहा है ठीक है देरफोर इज नॉटिफाइड तो आले स्टेकोल्डर्स देर थे एंबी प्रैस कोर्स ओफड़ वाइस सच इंडिविचल और्कनाईजेशन्स और मिसलिव इन इन अप्रोप्रियेट ठीक है यह से नियार पुरी तरह से अले स्टेकोल्डर्स इस्ट्डेंट्स और एड्वाइस टो इस तो यहां पर यह रही एक नोटिस फेक जो एम्बी प्रोग्राम है उसके अगेंस्ट में तो यह रहा एक फेक एम्बी प्रोग्राम जो डक्टर विवेक बिंद्रा ने स्टार्ट करा है उससे रिलेटड यह नोटिस और इसमें मैं ने बताया कि यह जो फेक एम्बी प्रोग्राम एक ऐसे मिस्गाइड कर रहा है और ए आईसीटी ने भी यह जो है नोटिस निकाल इनको अथौरिटी नहीं है कि यह फेक एम्बी प्रोग्राम अपना कांटीनू कर सकें रन कर सकें 10 डेज में इसे ना थोड़ा सा यूथ मिस्गाइड होता है और लगता है कि वाह यह यह तो थोड़ा सा जल्दी मतलब चीज मिलने वाली है और दस दिन में ही कम्टिय ठोल जाएगा उनिस्टी जाने भी क्या ज़रू रहता है तो ऐसा नहीं होता है जो एक प्रॉपर टाइम पीरिट होता है किसी चीज को सीखने का और जो जिता टाइम लगता है किसी चीज में लगाना चाहिए क्योंकि वहां से जो है आउटपुट में महाने की पॉसिबिल्टी जैसे दो साल कोई लगाएगा यंबी इंस्टीट में वहां चाहे आयायाम से कर रहा हो या अधर जो यूनिस्टी है वह भी आफ़र करते हैं तो वहां से आप कर सकते हैं और ऐसे शुक्र में नहीं पढ़ना चाहिए तो यह रहा एक नोटिस थोड़ा सा जिसको मैंने डिसक झाल